दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है Realme ब्रांड की है। बैक साइड में नीचे की तरफ आप देख सकते हैं Realme की ब्रांडिंग है। मॉडल नंबर आपको बता देता हूं, मॉडल नंबर है realme c30s। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है realme c30s। और दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं इस डिवाइस का FRP bypass करने का तरीका, यानी कि इस डिवाइस का google account lock remove करने का सबसे लेटेस्ट तरीका। ऊपर की तरफ कोने में ध्यान दीजिए, एक छोटा सा लॉकर शो कर रहा है। तो इस टाइप का लॉकर अगर आपके डिवाइस में शो कर रहा है तो इसका मतलब डिवाइस आपकी FRP lock है। लेकिन फिर भी मैं आपको पूरी तरह कंफर्म कर देता हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है realme c30s, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि google account lock है। यहां देखिए दोस्तों, वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं, ठीक है। अभी करना क्या होगा, यहां पे सबसे पहले आपको डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना होगा। तो यहां जल्दी से मैं डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूं। ओके, डिवाइस कनेक्ट हो गई। नीचे की तरफ नेक्स्ट का ऑप्शन है, आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। अब कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है realme c30s, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि google account lock है। ओके, और ये देखिए दोस्तों, ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस FRP lock होती है, यानी कि google account lock होती है। डिवाइस का FRP bypass करने के लिए यहां आपके पास दो ऑप्शन है। सबसे पहला ऑप्शन वेरीफाई पैटर्न, यानी कि आपको ये पैटर्न वेरीफाई करना होगा। तो दोस्तों ये जो पैटर्न है ना, पैटर्न हमें नहीं पता है। ध्यान दीजिए, पैटर्न की जगह पे पिन या पासवर्ड का भी ऑप्शन हो सकता है। चूंकि पैटर्न का ऑप्शन है और पैटर्न हमें नहीं पता है, तो सेकंड ऑप्शन नीचे की तरफ देखिए, use my Google account instead, मैं इस पर क्लिक करता हूं। और अब देखिएगा, अब यहां पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट, यानी कि आगे चल के डिवाइस का FRP bypass करने के लिए हमें इस डिवाइस का जीमेल आईडी वेरीफाई करना होगा। आप देख सकते हैं वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया, तो कंफर्म हो गया ना कि डिवाइस हमारी FRP lock है। तो अब ध्यान से देखिए कैसे इसका FRP bypass करना है। एक चीज और बता दूं, अभी जो लेटेस्ट सिक्योरिटी आई है उसमें प्रॉब्लम क्या हो रही है दोस्तों, जब आप एप्लीकेशन पे क्लिक करते हैं, जैसे कि Android Auto, Android setup, Google Play services या गूगल प्ले स्टोर या किसी भी एप्लीकेशन पे आप जब क्लिक कर रहे हैं तो एप्लीकेशन ओपन ही नहीं हो रहा है। ओके, तो इसका भी मैं आपको लेटेस्ट सोल्यूशन बताऊंगा इस video में। आपको करना क्या है, सबसे पहले आप यहां से बैक जाएंगे वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां पे डिवाइस को आपने वाईफाई से कनेक्ट किया था। ये देखिए वाईफाई वाले ऑप्शन पे हम आ गए। यहाँ पे डिवाइस को हमने वाईफाई से कनेक्ट किया हुआ है। सिंपल इस नेटवर्क पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ देखिए शेयर का ऑप्शन है, शेयर पे क्लिक करेंगे। शेयर के बाद नियर बाई का ऑप्शन है, नियर बाई पे क्लिक करिए। नियर बाई पे क्लिक करने के बाद टर्न ऑन का ऑप्शन है, टर्न ऑन पे क्लिक करिए। टर्न ऑन के बाद नीड हेल्प शेयरिंग का ऑप्शन है, इस ऑप्शन पे क्लिक करिए। कुछ सेकंड वेट करेंगे दोस्तों तो यहाँ ऊपर की तरफ आपको थ्री डॉट दिखाई देगा। ये रहा थ्री डॉट, आप सिंपल थ्री डॉट पे क्लिक करें। उसके बाद आपको शेयर आर्टिकल पे क्लिक करना है। शेयर आर्टिकल पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप देखेंगे शेयर की ये सारे ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। यहां पे ध्यान दीजिए, गूगल गो है, आप सिंपल गूगल गो पे क्लिक करें। ओके, उसके बाद यूज विदाउट गूगल अकाउंट, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करें। ओके, यहां से आपको सिंपल इस एरो पे क्लिक करना है। लैंग्वेज आपको इंग्लिश करना है, ठीक है। इंग्लिश करने के बाद आप डन पे क्लिक करें। ओके, डन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब देखिए आपको करना क्या है, यहां पे ये ऑप्शन है, आप इस माइक पे क्लिक करेंगे और बोलेंगे ओपन सेटिंग, तो आपके डिवाइस की सेटिंग ओपन हो जाएगी। मैं माइक पे क्लिक करता हूं।
ओपन सेटिंग, और ये देखिए दोस्तों फाइनली डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो गई, ठीक है। मॉडल नंबर आप देख सकते हैं, ये देखिए realme c30s, ठीक है। प्रॉब्लम जो फेस करनी पड़ती है उसके बारे में बात करते हैं दोस्तों। तो यहां नीचे आएंगे, ये देखिए ऐप्स एंड नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करिए, ओके। उसके बाद यहां पे देखिए सी ऑल फिफ्टी ऐप्स है, इस पर क्लिक करिए, ओके। अब देखिए यहां पे देखिए एंड्रॉयड सेटअप मैंने क्लिक किया, किसी भी एप्लीकेशन पे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप देखेंगे कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन नहीं होता है, ठीक है। और यही आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी लेटेस्ट सिक्योरिटी में, तो इसका सोल्यूशन मैं आपको इस video में बताने वाला हूं, ठीक है। तो अब देखिए आपको करना क्या है, यहां से आप बैक आ जाइए डिवाइस की मेन सेटिंग में, ओके। तो यहां से हम बैक आ गए डिवाइस की मेन सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद आप यहां पे नीचे आइए, नीचे आएंगे तो यहां पे एक ऑप्शन आपको दिखेगा एसेसिबिलिटी, एसेसिबिलिटी पे क्लिक करिए। एसेसिबिलिटी के बाद यहां पे आप नीचे आइए, आपको दिखेगा एसेसिबिलिटी मेन्यू, इस पे क्लिक करिए। एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ये ऑफ है, आप इसे यहां से ऑन करिए, उसके बाद यहां से अलाउ करिए और उसके बाद गॉट इट पे क्लिक कर देना, ठीक है। ये देखिए एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट ऑन हो गया, ठीक है। ऑन होने के बाद ये रहा, आप देखेंगे इस टाइप का सिंबल शो करेगा। आपको करना क्या है, इस सिंबल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद असिस्टेंट दिख रहा है, आप असिस्टेंट पे क्लिक करेंगे और बोलेंगे ओपन यूट्यूब, तो आपके डिवाइस में यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। मैं इस पे क्लिक करता हूं, ओपन यूट्यूब, और ये देखिए दोस्तों ओपन यूट्यूब बोलने के बाद आप देख सकते हैं हमारे डिवाइस में यूट्यूब एप्लीकेशन फाइनली ओपन हो गया, ठीक है। अब देखिए ऊपर की तरफ देखिए अकाउंट का ऑप्शन है, आप सिंपल अकाउंट पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको क्लिक करना है सेटिंग पे, सेटिंग के बाद आप अबाउट पे क्लिक करें और उसके बाद आपको क्लिक करना है यूट्यूब टर्म ऑफ सर्विसेज पे। तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में क्रोम ब्राउजर ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये ब्राउजर ओपन हो गया। अब देखिए यहाँ एड्रेस बॉक्स है, एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करें। एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपल यहाँ पे टाइप करना है दोस्तों एड रोम। आप डिस्प्ले पे देख सकते हैं, बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। एड रोम टाइप करने के बाद यहां से आप एंटर कर दें, ओके। यहां देखिए बाईपास गूगल अकाउंट 2023 ये वेबसाइट दिखेगी, इस वेबसाइट पे क्लिक करें तो आपके डिवाइस में एड रोम ओपन हो जाएगा। एड रोम की जो मेन वेबसाइट है ओपन हो जाएगी। ये देखिए एड रोम की मेन वेबसाइट ओपन हो गई, ठीक है। अब यहां पे ध्यान दीजिए, यहां पे ओपन सेटिंग पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये देखिए सेटिंग ओपन यहां से नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ये देखिए सेटिंग यहां से ओपन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आपको करना क्या है, ओपन स्क्रीन स्मार्ट लॉक है, आप सिंपल इस ऑप्शन पे क्लिक करें। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे प्रोटेक्ट योर फोन का ऑप्शन आपके डिवाइस में आ जाएगा। और मैं आपको बता दूं यहां से आप अपने डिवाइस में पैटर्न, पिन या पासवर्ड बहुत आसानी से सेट कर सकते हैं, ठीक है। आपकी मर्जी हो तो पैटर्न, पिन या पासवर्ड कुछ भी सेट कर सकते हैं, ओके। तो चलिए मैं क्या करता हूं दोस्तों, मैं सिंपल पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, ठीक है। तो मैंने पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, आप किसी पे भी क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। आपको यहां पे चार अंकों की कोई भी पिन सेट करनी है तो चलिए डबल वन डबल वन मैंने सेट किया। अब यहां से नेक्स्ट करेंगे, डबल वन डबल वन यहां से कंफर्म करेंगे, ओके। पिन सेट नहीं हुआ, ठीक है। तो यहां पे एक छोटा सा ट्रिक है, ध्यान से सुनिए। आपको यही प्रोसेस 10 से 15 बार ट्राई करना है, ठीक है। जब आपके डिवाइस में पैटर्न सेट हो जाएगा तो यहां पे यस I am इन का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। फिर से ट्राई करते हैं, पिन पे क्लिक करेंगे, कोई भी पिन डबल जीरो डबल जीरो मैंने किया, नेक्स्ट किया, Next, okay, double zero double zero confirm. Okay, application error आ गया, कहीं भी क्लिक करेंगे, बैक जाएंगे, बैक जाने के बाद स्क्रीन स्मार्ट लॉक पे क्लिक करेंगे, कोई भी पिन सेट करेंगे, पिन पे मैंने क्लिक किया, चलो डबल टू डबल टू मैंने किया, नेक्स्ट किया, डबल टू डबल टू किया मैंने, कंफर्म किया। ओके, पिन सेट नहीं हुआ, फिर से पिन पे क्लिक करेंगे, double zero double zero, next करेंगे, double zero double zero, okay, confirm करेंगे, पिन सेट नहीं हुआ। ध्यान दीजिए यही प्रोसेस आपको कम से कम 15 से 20 बार, यानी कि तब तक आपको ट्राई करना है जब तक कि यस I am इन का ऑप्शन ना आ जाए, ठीक है। तो हम यही प्रोसेस सेम ट्राई करेंगे दोस्तों, आपको तब तक ट्राई करना है जब तक कि set yes I am in का ऑप्शन आ ना जाए, ठीक है। तो यहां से फिर से हम ट्राई करते हैं, double one double one, next, double one double one, confirm. Okay, और ये देखिए फाइनली दोस्तों मैं इसी ऑप्शन की बात कर रहा था, ये देखिए स्किप और यस I am इन का ऑप्शन आ गया, यानी कि अब हमारे डिवाइस में पिन लॉक सेट हो चुका है, ठीक है। यहां से आपको यस कर देना है, उसके बाद गॉट इट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। पिन सेट हो गया, मैं आपको दिखा देता हूं। यहां देखिए मैं स्क्रीन को लॉक करूंगा, मैंने लॉक किया, यहां से मैं अनलॉक करता हूं और ये देखिए आप देख सकते हैं दोस्तों पिन सेट हो गया, ठीक है। पिन हमने डाला था डबल वन डबल वन, यहां से एंटर करेंगे और ये देखिए ओके पिन लॉक सेट हो गया। अभी आपको करना क्या, यहां से बिल्कुल बैक आ जाना है, ठीक है, क्योंकि पिन सेट हो गया तो आप बिल्कुल बैक आ जाइए होम स्क्रीन पे। तो यहां से मैं बिल्कुल बैक चलाता हूं, बिल्कुल होम स्क्रीन पे, ठीक है। ये देखिए बिल्कुल बैक आपको आना है, ठीक है, नॉन स्टॉप आप बिल्कुल बैक आ जाए होम स्क्रीन पे। ओके, तो हम बिल्कुल बैक आ गए होम स्क्रीन पे और अब आपको सेटअप करना है, तो चलिए सेटअप करते हैं। यहाँ इस एरो पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, स्किप पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। ओके, डिवाइस हमारी वाईफाई से कनेक्ट है, यहां से सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। ओके, कुछ सेकंड वेट करेंगे। ध्यान दीजिए एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है, इसका सोल्यूशन मैंने आपको बता दिया इस video में। यहां से आपको डोंट कॉपी करना है। अगर आपने video को ध्यान से फॉलो किया तो डिवाइस का FRP आप बहुत आसानी से बाईपास कर पाएंगे। यहां पे आपको वेट करना है, चेकिंग फॉर अपडेट, थोड़ा सा वेट करिए। ओके, और अब दोस्तों यहां पे ध्यान दीजिए, पहले जब हम इस, इस जगह पे आते थे, पिक्चर आप देखिए, पहले इस जगह पे आते थे तो यहाँ पे पैटर्न का ऑप्शन होता था और यूज google account का ऑप्शन होता था, लेकिन अब देखिए अब कंडीशन चेंज है। पहले ना तो हमें पैटर्न पता था और ना ही google account पता था, लेकिन अब पैटर्न की जगह पे पिन का ऑप्शन है और पिन हमें पता है, पिन आपको पता है ना, पिन आपने डाला था डबल वन डबल वन, तो वही सेम पिन हम यहाँ पे एंटर करेंगे, उसके बाद यहाँ से एंटर करेंगे, ठीक है। और अब देखिएगा पहले आता था वेरीफाई योर अकाउंट, लेकिन अब देखिएगा google account का ऑप्शन फाइनली यहाँ पे स्किप आएगा। ये देखिए गूगल साइन इन और ये स्किप का ऑप्शन आ गया। अभी भी ध्यान दीजिए ऊपर की तरफ छोटा सा लॉकर शो कर रहा है, ठीक है। तो मैं यहां से स्किप करता हूं, अभी भी लॉकर शो कर रहा है। जब मैं स्किप पे क्लिक करूंगा तो ये लॉकर हट जाएगा। मैंने स्किप पे क्लिक किया और ये देखिए लॉकर हट गया। गूगल सर्विसेज का ऑप्शन आ गया, यानी कि अब हमारे डिवाइस का FRP कंप्लीटली bypass हो गया, ठीक है। कंप्लीट सेटअप करके दिखा देता हूं। मोर पे क्लिक करेंगे, मोर पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे। ओके, यहां से मैं ओके करूंगा।
दोस्तों ये realme c30s का FRP bypass करने का सबसे लेटेस्ट ट्रिक मैंने आपको इस video में बताया है। यहां से कंटिन्यू पे क्लिक करिए, नेविगेशन कुछ भी सेलेक्ट करिए, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करिए, ओके डन करिए। ओके, यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन है तो इस ऑप्शन को आप ऊपर से सिंपल स्किप कर दें, ठीक है। Welcome Realme UI, get started, आप इस पर क्लिक करें और बस आपकी डिवाइस realme c30s का FRP यानी कि जीमेल आईडी लॉक पूरी तरह से बाईपास हो गया, डिवाइस आपकी कंप्लीटली अनलॉक हो गई। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए डिवाइस का FRP पूरी तरह से बाईपास हो गया और डिवाइस आपकी कंप्लीटली अनलॉक हो चुकी है। एक चीज और, एसेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट आपने ऑन किया, इसे ऑफ कर दीजिए। डिवाइस की सेटिंग में आइए, सेटिंग में आने के बाद एसेसिबिलिटी पे क्लिक करिए। ओके, एसेसिबिलिटी के बाद आप नीचे आ जाएं, एसेसिबिलिटी मेन्यू आपको दिखेगा, कहाँ गया एसेसिबिलिटी मेन्यू, ये रहा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ से आपने ऑन किया था, इसे ऑफ करिए। ओके, तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था realme c30s का FRP यानी कि google account bypass करने का सबसे लेटेस्ट ट्रिक। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती तो प्लीज इस video को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिए। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.